अनिल शर्मा की गदर 2023 की सबसे ज़ादा मच एंटिसिपेटेट फिल्म होने वाली है ये वो फिल्म है जिसका इंतिजार पूरा भारत वर्ष कर रहा है जब पाकिस्तान से सकीना को लेकर आया था तारा तब उसके बाद हिंदुस्तान में तारा और सकीना की आखिरकार क्या स् है लेकिन अभी इस वीडियो में आपको मैं बताना वाला हूं कुछ और जरूरी पार नमस्कार स्वागत है आपका चैनल टेली खजाना में मैं हूं आपका यारों का यार होस्ट राहुट भो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर ले आप लोगों ने अगर मुझे इस्ट पर दस लगे थे सनी पाजी का मैं निकला गड़ी लेकर ले लिजे या माल ओडारी ले लिजी ये सब तमाम गाने सुपर डूपर ब्लॉक बस्टर हिट गए थे अमिशा पटेल की दूसरे फिल्मति लेकिन कहीं से भी नहीं लगा क्योंकि वो इतनी मंजी हुई नजर आई क कि देखकर लिटरली दिल खुश हो गया तारा और सकीना की इस लफ स्टोरी में हमने देखा कि पाकिस्तान में जाके हैंड पंप उखाड़ा गया फिर उसके बाद हमने या पे अश्रफ अली का किरदार देखा यानि कि हम सब के चहे थे अमरिश पूरी सहाब का किरदार दे मीडिया पे बवाल मचा रहा है जहां पर उसे लाकों के लाक लोग सपोर्ट कर रहे हैं और गदर 2 के बारे में लोग यहीं कह रहे हैं कि हम लोग बेसबरी से इस फिल्म का इंतिजार कर रहे हैं गदर 2 की अगर मैं बात करो दोस्तों तो पूरा हिंदुस्तान जहां पर इस देश को आजादी मिली थी और पूरा जो एक माहौल होता है देश भक्ती का होता है गदर की अगर बात करें दोस्तों तो वो एक देश भक्ती की ही फिल्म है लेकिन उसे प्यार के एंगल से दिखाया गया है तो ऐसे में अब सबसे बड़ा सवाल यहीं आता है कि क्या 11 अगस् 2023 में यह बवाल मचा देगी अब दोस्तों आप लोगों को क्या है कहना मुझे ज़रूर बताएं मैं बहुत जादा इस फिल्म के लिए क्यूंकि इसमें न सरिफ दोस्तों आप लोगों को जो है अमिशा पटेल नजर आएंगे ना सिर्फ सनी देवल नजर आएंगे बलकि ग 2000 का स्टार्टिंग अर्ली का इनका डिरेक्शन था वो इंप्रूव होकर यहां पर हम लोगों को कहीं न कहीं घुजबंस देखे जाएंगे आपको क्या है कितने एक्साइटेड हैं जरूर बताएं बने रहें चैनल के साथ टेक केर